हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद है आप सभी अच्छे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। आज मैं आपके लिए एक नई कहानी लेकर आई हूँ, जिसका नाम है विद्वान का आत्मविश्वास। इस कहानी से हमें बहुत अच्छी सीख मिलती है कि हमें क्या करना है। तो आइए शुरू करते हैं ये कहानी, जिसका नाम है विद्वान का आत्मविश्वास। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगे, ज्ञानवर्धक लगे और आपको प्रोत्साहित करे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ इस कहानी का लिंक ज़रूर शेयर करना। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। मिथिला नरेश राजा जनक ने एक बड़े यज्ञ का आयोजन किया था। देश के सभी विद्वानों को बुलाया गया। कई दिनों तक विभिन्न विषयों पर चर्चा होती रही। आयोजन के आखिरी दिन राजा जनक ने सभा में एक हज़ार गायें लाकर खड़ी कर दी और कहा, आप में से जो भी अपने आप को सर्वश्रेष्ठ विद्वान समझता हो, इन इन गायों को ले जाए। सभी एक दूसरे को देख रहे थे। किसी के लिए भी अपने आप को सर्वश्रेष्ठ साबित करना कठिन था, इसलिए सभी असमंजस में थे। काफ़ी देर हो गई, लेकिन एक भी विद्वान अपने आप को सर्वश्रेष्ठ घोषित नहीं कर सका। राजा जनक चिंतित हो रहे थे कि क्या इन गायों को ले जाने वाला कोई भी योग्य विद्वान इस सभा में नहीं है। उन्होंने कहा, आप लोगों में से एक भी ऐसा विद्वान नहीं है जो अपने आप को सर्वश्रेष्ठ समझता हो। चारों तरफ़ सन्नाटा पसर गया। सहसा याज्ञवल्क्य खड़े हुए और उन्होंने अपने शिष्यों से कहा कि इन गायों को ले जाओ और अपने आश्रम में बाँध दो। उनका इतना कहना था कि वहाँ उपस्थित सभी लोगों में खलबली मच गई। याज्ञवल्क्य याज्ञवल्क्य उपस्थित विद्युत मंडली में आयु में सबसे छोटे थे, इसलिए बाकी विद्वान उनके इस दावे को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे। इन लोगों ने राजा जनक से कहा, महाराज, इतनी छोटी उम्र में कैसे कोई आदमी सर्वश्रेष्ठ विद्वान हो सकता है? यह तो हम सबका अपमान है। या याज्ञवल्क्य बोले, मैं मानता हूँ कि उम्र में सबसे छोटा हूँ और मुझसे बड़े विद्वान यहाँ बैठे हुए हैं, लेकिन उनमें आत्मविश्वास की कमी है, इसलिए वे अपने आप को सर्वश्रेष्ठ कहते हुए डरते हैं। यही डर उनके लिए कमज़ोरी बन रहा है। जिसने, जिसे अपनी विद्वता पर विश्वास नहीं, वह ज्ञानी होते हुए भी अज्ञानी है। राजा जनक ने निर्णय लिया, इन गायों को लेने का अधिकार याज्ञवल्क्य को ही है।
तो इस कहानी से हमें क्या पता चलता है? आपके पास कितना भी ज्ञान है, जब तक आप अपने आप में विश्वास नहीं रखते, आपका आत्मविश्वास नहीं है कि हाँ मेरे पास जो ज्ञान है या जो मैं कर सकता हूँ वो मेरे अंदर करने की काबिलियत है, तब तक कोई आपकी वैल्यू नहीं करता है, कोई आपकी इज़्ज़त नहीं करेगा। आपको स्वयं की इज़्ज़त करनी है, स्वयं पर विश्वास दिखाना है कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ या मैं कर सकती हूँ, तभी दूसरे लोग आपकी प्रतिभा को वैल्यू करते हैं, इज़्ज़त देते हैं। तो आप जो कर सकते हैं अच्छे से, उसे अच्छे से करें। डरे नहीं कि कोई क्या कहेगा, हमने गलती कर दी तो क्या हुआ, कोई बात नहीं। दूसरे व्यक्ति में तो उतना भी साहस नहीं है कि वो कोशिश करे। तो अपना आत्मविश्वास आपको स्वयं दिखाना होता है, तभी आप कोई काम अच्छे से कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को कमेंट ज़रूर करना। धन्यवाद।